तो चलो प्यारे बच्चे इस वाले सवाल को देखो, इससे हम क्या करते हैं, एज ऑफ रॉक कैलकुलेट करना सीखते हैं। तो ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जो प्रीवियस ईयर में कई बार पूछे गए हैं, तो मैं इसको देखो करता हूँ। ये कहता है कि हाफ लाइफ है रेडियो एक्टिविटी सैंपल, कोई रेडियो एक्टिव सैंपल है जिसका नाम एक्स है, इसका हाफ लाइफ दिया हुआ है फिफ्टी ईयर्स, पचास साल में ये अपने आप को आधा हो जाता है रॉक्स। तो अब जब पचास साल में अपने आप को आधा हो गया तो it D के इंटू वाई, तो ये जो एक्स है वो वाई में टूट गया, तो वाई में जब टूट गया है एक्स ब्रेक हो गया डी के, और कुछ टाइम बाद टी टाइम बाद जब फाउंड हुआ तो इन दोनों की रेशियो वन रेशियो फिफ्टीन है, किसका, एक्स और वाई का टी टाइम बाद। तो एज ऑफ रॉक निकालो, तो इसको करने का देखो सिंपल सा तरीका ही है, एक्स जो है वो वाई बनाया है ऐसे करना। तो जब समय ज़ीरो था तो x की वैल्यू एन नॉट थी और y ज़ीरो थी, डी के नहीं हुआ था। तो टी टाइम बाद एक करोड़ दो सौ साल बाद, तीन सौ साल बाद जो x है वो मान लो एन डैश, एन डैश क्या है, बचा हुआ, तो जो एन एक्स है वो डी के हो रहा, तो मान लो एन डैश है, तो जो x है वाई एक्स हुआ होगा, ठीक है, एक्स डी के हुआ, कितना डी के हुआ, आ, ये जो कैपिटल एक्स है वो डी के हुआ और ये स्मॉल एक्स हो गया। तो जो एन है बचा हुआ, बचा हुआ कैसे निकालोगे, एन नॉट एक्चुअल में से डी के घटा दोगे, स्मॉल एक्स घटा दोगे तो एन डैश रिमेनिंग है, दिस इज द रिमेनिंग, बचा हुआ है ये वाला। तो ये कहता है जब रेशियो लोगे, टी टाइम बाद जब रेशियो लोगे तो ये कहता है एक्स वाई का रेशियो, मतलब इसका रेशियो, ये जो बचा हुआ है इसका और इसका रेशियो अपने को, ठीक है। तो इन दोनों का रेशियो कितना होगा भाई, तो इन दोनों का रेशियो जो है वो यहाँ पे अपने को दिया हुआ है, कितना है, एक्स टू वाई, एक्स की वैल्यू अपने को N naught minus X divided by X equal to how much, one ratio fifteen. तो ये आ जाएगा फिफ्टीन एन नॉट और माइनस फिफ्टीन यहाँ से एक्स और दैट इज एक्स, मतलब यहाँ से fifteen N naught is equal to sixteen X. तो एक्स की जो वैल्यू है वो fifteen N naught upon sixteen आ गया, ठीक है। तो जो रिमेनिंग की कैलकुलेशन यहाँ से करोगे, जो बचा हुआ है टी टाइम बाद एक्स, वो एन डैश है, तो वो एन डैश कैसे निकलेगा, एन नॉट माइनस एक्स। तो एन नॉट माइनस एक्स में से अगर तुम यहाँ से घटा दोगे यहाँ से एन डैश, तो एन नॉट और माइनस एक्स यहाँ से फिफ्टीन एन नॉट अपान यहाँ से सिक्सटीन, तो ये आ जाएगा एन नॉट अपान यहाँ से सिक्सटीन की वैल्यू आ जाएगी, दैट इज यहाँ से एन डैश। तो ये अपना एन डैश बचा हुआ है, समझ में आ गया। तो अब एन डैश बचा हुआ और कितने टाइम बाद बचा हुआ, टी टाइम बाद। तो अब अपने को कुछ नहीं करना, फार्मूला लगा देना है, N is equal to N naught बचे हुए वाला one by two T time बाद और हाफ लाइफ, ठीक है। तो ये वाला जो फार्मूला लगा दोगे आफ्टर टाइम टी बचा हुआ, तो ये एन डैश हो गया और एन डैश की value N naught upon sixteen हो गया और यहाँ से एन नॉट आ गया और one by two T time बाद बचा हुआ हाफ लाइफ फिफ्टी ईयर्स। देखो तो हाफ लाइफ फिफ्टी ईयर है ना, हाँ बिल्कुल। तो एन नॉट एन नॉट यहाँ से खत्म हो गया, वन बाई टू की यहाँ पावर फोर आ गया और यहाँ से वन बाई टू और स्मॉल टी अपान फिफ्टी आ गया, तो फोर की जो वैल्यू आ जाएगी टी अपान फिफ्टी, तो टी इज इक्वल टू दो सौ साल बाद ऐसा रेशियो एग्जिस्ट करेगा, ठीक है। This is the final solution of this problem. तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा, जो बी ऑप्शन है वो प्यारे बच्चों करेक्ट है। आई होप कि आपको अच्छा लगा होगा।